नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और आप सभी की जो तैयारी है वो खूब धूम धड़ाके से चल रही होगी। ठीक है, क्योंकि आपकी जो परीक्षा है वो परीक्षा होने में समय ही कितने शेष हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दो माह। तो आज की जो हमारी कक्षा है उसका शीर्षक है सिंदूर की होली नाटक। ठीक है, सिंदूर की होली नाटक की आज हम कथावस्तु देखेंगे, नाटक के प्रमुख कथन देखेंगे और ध्यान रखिएगा हम संबंधित प्रश्न जो नाट जो हमारे नाटक हैं वो दो तीन नाटक का जो समूह हो जाता है हमारे पास, फिर हम संबंधित प्रश्न उनसे हल करते हैं, जैसा कि हमने जयशंकर प्रसाद और भारतेंदु जी के नाटकों के विषय में किया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सिंदूर की होली के नाटक जो है, सिंदूर का होली जो नाटक है, इस नाटक से संबंधित पहले कुछ विशेष तथ्य देखते हैं। इसका प्रकाशन 1934 में हुआ, ठीक है, और यह नाटक दो अंकों में विभक्त है। इब्सन, बर्नार्ड शा इत्यादि पश्चिमी विचारकों से प्रभावित लक्ष्मी नारायण मिश्र हिंदी के जो समस्यामूलक नाटक हैं, हिंदी में समस्यामूलक नाटक के महत्वपूर्ण लेखक हैं। ठीक है, सिंदूर की होली लक्ष्मी नारायण मिश्र जी की सर्वश्रेष्ठ नाटक है। सिंदूर की होली लक्ष्मी नारायण मिश्र जी का सर्वश्रेष्ठ नाटक है। इस नाटक की खास बात यह है कि इस नाटक में एक ही दिन के पूरे घटना का वर्णन किया गया है। ठीक है, इस नाटक में उन्होंने चिरंतन नारित्व की समस्या का प्रतिपादन किया है। तो जो लक्ष्मी नारायण जी का लक्ष्मी नारायण मिश्र जी का ये जो नाटक है, इसके विषय में एक बात आप ये ध्यान रखिए कि इसमें जो दृश्य दिखाए गए हैं वो तीन दृश्यों का समय है। ठीक है, और जो पहला दृश्य है वो नौ बजे का है सुबह, दूसरा दृश्य संध्या का दिखाया जाता है और तीसरा जो दृश्य है वो रात्रि दस बजे का है। तो नाटक के कथानक समय बारह बजे दिन से बारह बजे समय का है। ठीक है, और और इससे संबंधित जो भी है जानकारी देखिए। इस नाटक में उन्होंने चिरंतन नारीत्व की समस्या का प्रतिपादन किया है। सामाजिक समस्या प्रधान नाटकों के क्रम में सिंदूर की होली उनका पांचवा नाटक है। ठीक है, जो सामाजिक समस्या से बने हुए प्रधान नाटक हैं इसमें सिंदूर की होली का जो क्रम है वो पांचवा नाटक है, ठीक है। लक्ष्मी नारायण मिश्र जी के सभी नाटक तीन अंकों में हैं, ध्यान रखिएगा। इनके जो नाटक होते हैं वो सारे नाटक कितने तीन अंकों में होते हैं। अंकों का विभाजन दृश्यों में नहीं किया गया है। इसमें तीन अंकों में दृश्य में एक दृश्य स्थल एक ही है, डिप्टी कलेक्टर मुरारी लाल के बंगले की बैठक। तो इन सारी बातों को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तीन अंकों में दृश्य स्थल एक ही है और वो भी क्या, डिप्टी कलेक्टर मुरारी लाल के बंगले का बंगले की बैठक। नाटककार ने समकालीन भारतीय समाज में होने वाली नाटककार ने समकालीन भारतीय समाज में होने वाली नारी के समस्याओं का चित्रण विभिन्न पात्रों के माध्यम से किया हुआ है, ठीक। विधवा पुनर्विवाह का समर्थन करते हुए भारतीय नारी की दशा को सुधारने का भी इस नाटक में प्रयास किया गया है। जैसा कि इस नाटक की भूमिका में ही राम प्रसाद त्रिपाठी लिखते हैं, प्रस्तुत नाटक, ध्यान रखिएगा, राम प्रसाद त्रिपाठी लिखते हैं, प्रस्तुत नाटक के रचयिता श्री लक्ष्मी नारायण जी इब्सन, बर्नार्ड शा आदि नाटककारों के विचारों, इनको ध्यान रखिएगा, जी इब्सन, बर्नार्ड शा, नाटककारों के विचारों और भावनाओं से प्रेरित होकर हिंदी नाट्य साहित्य में नवीन धारा का प्रचार करने की चेष्टा कर रहे हैं। मिश्र जी ने बुद्धिवाद से प्रेरित होकर यह नाटक लिखा। यह एक समस्या नाटक है, ध्यान रखिएगा, समस्या मूलक नाटक है। यह नाटक तीन अंकों में विभाजित है। इधर दो अंक हो गए हैं तो इसको जो है आ, ये टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है, इसलिए इसको यहाँ हम तीन रख देते हैं, ठीक है। तो ये नाटक कितने तीन अंकों में विभाजित है। यह नाटक तीन अंकों में विभाजित है। इसमें तत्कालीन नारी समस्याओं का चित्रण हुआ है, जिसमें नारी देह, ध्यान रखिएगा इसको, नारी समस्याओं का चित्रण हुआ है, नारी देह, पुनर्विवाह एवं वैधव्य की समस्या पर प्रकाश डाला गया है इस नाटक में। इस नाटक में मिश्र जी द्वारा प्रेम, कला एवं साहित्य का खूबसूरत अंतर्द्वंद चित्रित हुआ है। इसके उसके प्रत्येक पात्र का अपना अपना व्यक्तित्व है। प्रत्येक की भावना और इसके व्यक्तित्व का चित्रण सहानुभूतिपूर्वक इस नाटक में किया गया है। इसमें भावुकता के भीतर बुद्धिवाद का पक्ष है।
तथा सामाजिक वैषम्य की पृष्ठभूमि में नारी और पुरुष के संबंधों का चित्रण किया गया है। साधन और संपन्न व्यक्ति की मानसिकता को दिखाया गया है, निस्वार्थ और आदर्श प्रेम को दिखाया गया है। इन बिंदुओं को ध्यान रखिएगा। भ्रष्टाचारी कानून व्यवस्था का जिक्र आया है, गुनाहगारी प्रवृत्ति को बढ़ावा दिया गया है, बढ़ावा इस नाटक में दिखाया गया है, दिया गया है नहीं। अब इस नाटक के जो पात्र हैं उनको देखिए। इस नाटक में कुल नौ पात्र हैं, जिनमें से सात पुरुष और दो स्त्री पात्र हैं। मुरारी लाल कौन है? डिप्टी कलेक्टर, जो स्वभाव से भ्रष्ट, धोखेबाज और चरित्रहीन है। पैसे के लिए अपने मित्र व एक निर्दोष युवक की हत्या कर देते हैं। रजनीकांत ईमानदार है, निर्भीक और कर्तव्यनिष्ठ पात्र है, जिसके न होते हुए भी पूरा नाटक इसी के केंद्र में घूमता है। चंद्रकला इससे प्रेम करती है। मनोरमा वैधव्य विधवा वैधव्य को झेल रही तर्कशील नारी पात्र है। यह कला की पुजारी है और संपूर्ण नाटक में मिश्र जी ने इसी पात्र के द्वारा पश्चिमी भारतीय सभ्यता में अंतर के साथ प्रेम, विवाद, तलाक, कला, शिक्षा और कानून का संवाद करवाया है। मनोज शंकर बांसुरी बजाता रहता है और पिता की मौत के कारणों को न जान पाने से मानसिक रूप से विक्षिप्त सा रहता है। मनोज भी तर्कशील प्राणी है। चंद्रकला कौन है? मुरारी लाल की पुत्री, जिसे रजनीकांत से पहली ही नज़र में प्रेम हो जाता है। रजनीकांत की मृत्यु पर वह मो वह क्षोभ से भर उठती है और मरणासन्न पड़े रजनीकांत के हाथों से अपनी मांग में सिंदूर भर लेती है। अपनी भावुकता के आवेश में वह मनोरमा के वैधव्य से अपने वैधव्य को ऊंचा बताती है। चंद्रकला आधुनिक विचारों की युवती है, जिसे सामाजिक रूढ़ियों का बंधन अस्वीकार है। वह तथ्यों से ज़्यादा भावनाओं के महत्व की पक्षधर है। भगवंत सिंह जमींदार हैं जो रजनीकांत की हत्या करवाता है या सहायक रहता है। हरिनंदन रजनीकांत की हत्या में सहायक। डॉक्टर चंद्रकला के बीमार पड़ने पर आता है। इलाज को लेकर मनोज शंकर से हल्की बहस होती है। रजनीकांत भगवंत सिंह का भतीजा। गौड़ पात्र इसमें कौन है? माहिर अली व कुछ और जन जो नाटक के बीच में आते हैं। कथासार देखिए, नाटक का जो पहला अंक है, नाटक के इस पहले अंक में ही सभी महत्वपूर्ण पात्रों का परिचय मिल जाता है। इस नाटक में रजनीकांत नामक युवक की हत्या सुपारी लेकर जमींदार भगवंत सिंह के साथ हरिनंदन सिंह पहुंचाता है। शुरू में डिप्टी कलेक्टर घूस लेकर उन्हें आपस में समझौता करने व स्वयं रजनीकांत को समझा बुझा देने का सुझाव देता है। रजनीकांत भगवंत सिंह के वंश से था, जिसकी ज़मीन, ज़मीनी विवाद उससे, जिसका ज़मीनी विवाद उससे रहा था। भगवंत सिंह रजनीकांत का लगान बंदी पर भाषणबाजी एवं उसकी सक्रियता से चिढ़ा हुआ है और उसे जान से मारना चाहता है। जब तक मुरारी लाल डिप्टी कलेक्टर सुझाव दे रहा था, तब तक उसने अपने गुंडों से रजनीकांत को मरवा दिया। हत्या की बात पर मुरारी लाल आग बबूला हो जाता है, लेकिन शीघ्र ही इस घटना पर चार गुना घूस यानी चालीस हजार मिलने पर शांत हो जाता है। वह भगवंत सिंह और उसके बीच दलाली करा रहे अपने मा-, मुंशी माहिर अली से कहता है, हम लोग मनुष्य और उसके अधिकारों की रक्षा के लिए कुर्सी पर नहीं बैठते। हम लोगों का तो काम है केवल कानून की रक्षा करना, यही बुराई है और इसलिए यह सब हो रहा है। इस अंक में चंद्रकला और मनोरमा के मध्य कला और शिक्षा को लेकर संवाद होता है। प्रेम के दर्शन पर चर्चा हुई है और प्रतीत हुआ है कि चंद्रकला मुरारी लाल की पुत्री यानी रजनीकांत से प्रेम कर बैठती है। इस, इसी अंक में कानून और कला को लेकर मनोरमा संग मुरारी लाल का संवाद हुआ है। ध्यान रखिएगा, पहले अंक में मनोरमा और मुरारी लाल का संवाद होता है। दूसरा अंक, इस अंक में मनोरमा और मनोज शंकर के मध्य आत्मीय, आत्मीयता को लेकर संवाद है, जिसमें पुरुष के रोग और विधवा वैधव्य को लेकर बात हुई है। मुरारी लाल और मनोज शंकर के मध्य संबंधों में खटास प्रतीत होती है। इस अंक में दिखाया गया है कि पाश्चात्य चिकित्सा बढ़ते मानसिक विकार को लेकर अब भी पिछड़ी है। मनोज शंकर और डॉक्टर के संवाद से इसका पता चलता है। तीसरा अंक, चंद्रकला रजनीकांत के हाथों से अपनी मांग भरती है, जहां बहस में मनोरमा उसे अंग्रेजी आत्मा और भारतीय आत्मा का फर्क समझाती है। इसी अंक में मनोज शंकर को अपने पिता के हत्यारे का पता चलता है, जो कोई और नहीं बल्कि उसे पालने वाला मुरारी लाल ही था। मुरारी लाल ने चंद्र रुपए के लिए मनोज शंकर के पिता और अपने मित्र की नाव से ढकेलकर हत्या कर दी थी, जिस कारण वह अकेला रह जाता है। प्रमुख कथन देखिए, तो नाटक के पहले अंक का प्रमुख कथन है, बस उसने आपका क्या बिगाड़ा, बड़े घरानों में ऐसे लड़के भी पैदा हो जाते हैं, लेकिन किस तरह निभाना, किसी तरह निभाना ही पड़ता है। उसकी बुराई तो आपको छिपानी चाहिए, इसमें आपकी भी बुराई है। कौन कहता है? मुरारी लाल भगवंत सिंह से। ठीक है, आजकल का कानून ही ऐसा है जिसमें इसमें सजा उसको नहीं दी जाती जो अपराध करता है, सजा केवल उसको दी जाती है जो अपराध छिपाना नहीं जानता, बस यही कानून है। हम लोग मनुष्य और उसके अधिकारों की रक्षा के लिए कुर्सी पर नहीं बैठते। हम लोगों का तो काम है केवल कानून की रक्षा करना, यही बुराई है और इसीलिए यह सब हो रहा है। कौन कहता है? मुरारी लाल माहिर अली से। कला का आधार है विश्वास और शिक्षा का संदेह। इन दोनों को एक साथ रख देना दो शत्रुओं को बांधकर एक साथ समुद्र में फेंक देना है। कौन कहता है? मनोरमा कहती है चंद्रकला से। इसका मतलब है कि कीचड़ में कमल नहीं उगाना चाहिए, लेकिन जो स्वभाव है वह कमल ताल के कीचड़ में उगेगा, लेकिन गंगा के बालों में नहीं। मनोरमा चंद्रकला से, तुम जानती हो मैं किसे प्रेम करती हूँ? प्रेम दो चार से तो नहीं हो सकता, और फिर अब प्रथम दर्शन में प्रेम का समय भी नहीं रहा। वह तो युग दूसरा था जब हृदय का रस संचित रहता था और अनायास किसी ओर वह बह उठता था। अब तो व्यय की मात्रा संचय से अधिक हो गई है। उसके साथ प्रेम की नहीं, विनोद की बात हो सकती थी, उसके साथ खिलवाड़ हो सकता था, तबीयत बहलाई जा सकती थी। चंद्रकला मनोरमा से। संसार की सीधी भाषा में जिस चीज़ को लोग सुख समझते हैं वह तो मुझे यही दो महीने से मिल रहा है। समय पर स्वादिष्ट भोजन और सुख की नींद, सुंदर वस्त्र, संसार का सुख तो इन्हीं तीन वस्तुओं में सीमित है। कौन कह रही है? मनोरमा मुरारी लाल से। कला की साधना अपने लाभ के विचारों से नहीं होती। गुलाब खिल रहा था, बसंत आ रहा था। आधी रात को पूर्णमासी का चंद्रमा धरती की ओर देख रहा था। उसे देखकर मानो मेरी कल्पना और भावना उत्तेजित हो, हो, हो उठी। मैंने उसका चित्र बना दिया रमा मुरारी लाल से। हरगिज नहीं, आप ही सोचिए, दूसरों के दंड की व्यवस्था तो आप करते हैं, आपके दंड की व्यवस्था कौन करेगा? और उचित भी नहीं है। कई दिनों से आप इस तरह का संकेत कर रहे हैं, आप अपनी मर्यादा भूल रहे हैं। मैं विधवा हूँ, मेरे साथ परिहास का कोई अर्थ नहीं। मनोरमा मुरारी लाल से कहती है। पुरुष आँख के लोलुप होते हैं, विशेषतः स्त्रियों के संबंध में। मृत्युसैया पर भी सुंदर स्त्री इनके लिए सबसे बड़े लोभ की चीज़ हो जाती है। मनोरमा मुरारी लाल से। वसूल करने वक्त और बिरादरी में माहिर अली का कथन है भगवान के प्रति। पट्टीदार।
और दाल गलाने की चीज़ें होती हैं। दाल गल जाने पर मीठी होती है और पट्टीदार गल जाने पर काबू में रहता है। भगवंत सिंह का कथन है ये। संसार में कोई भी पूरे तौर पर सुखी तो नहीं रह पाता, यही संसार की लीला है, मुरारी लाल का कथन है। तुमको और मनोज शंकर को प्रसन्न रखने में अगर मेरा सब कुछ बिगड़ जाए तब भी मुझे चिंता नहीं, मुरारी लाल का कथन। उसकी आकृति से लड़कपन की सरलता झलकती है चंद्रकला के लिए। आजकल की शिक्षा में शब्दों का खिलवाड़ खूब सिखलाया जाता है, मुरारी लाल का कथन। झूठ का रोजगार तो आप लोग देहातों में करते हैं। दूसरा अंक देखिए, पुरुष का सबसे बड़ा रोग स्त्री है और स्त्री का सबसे बड़ा रोग पुरुष। यह रोग तो मनुष्यता का है और शायद मनुष्यता के विकास के साथ ही इसका विकास भी हुआ है। मनोरमा मनोज शंकर से, मैं तो तुम्हारा हाथ पकड़कर संसार में उतर पड़ना चाहती हूँ, संसार के लिए एक नया आदर्श पैदा करना चाहती हूँ और तुम चाहते हो कि मैं अपने आंचल से तुम्हारा गला बांध दूँ और अपने साथ ही तुम्हें भी ले डूबूं। अगर तुम सचमुच मेरे शरीर पर नहीं रीझ गए हो, तुमने मेरे हृदय, मेरी अंतरात्मा को समझ लिया है तो हाथ बढ़ाओ। मनोरमा मनोज शंकर से कहती है, पुरुष तो वैधव्य का अनुभव ही नहीं कर, अनुभव कभी नहीं कर, ना करते। मनोरमा मुरारी लाल से कहती है, यह विधवा यह विधवा आप नहीं जानते, शायद जानते भी हैं, अग्नि है, हलाहल है, कोई भी पुरुष उसे छूकर पीकर जी नहीं सकता। उसका हाथ मैंने इसलिए नहीं पकड़ा था कि मैं उसे स्त्री बनाऊंगा, उसका हाथ तो इसलिए पकड़ा था कि मैं जीवन भर अविवाहित रहूंगा। मनोज शंकर मुरारी लाल से, किसी को गोली मारना यदि वीरता है तो गोली मारकर बांसुरी बजाना तो वीरता से बढ़कर वीरता और महानता से बढ़कर महानता है। यदि वह मुझसे संभव हो सके तब तो मैं समझूंगा कि मैं अपने, ये कौन कहता है? मनोज शंकर कहता है, मैं अपने से बड़ा हूँ। मेरा दुख मेरी आत्मा में सब और व्याप्त हो चुका है। यदि व्यंग ना करूँगा तो व्यंग व्यंग ना करूँगा, विनोद में अपने को भूल जाने की चेष्टा ना करूँगा तो मैं जीवित न रह सकता, मुझे मरना होगा। आपकी यही इच्छा तो कहिए मैं अपना रास्ता बदल दूं। मनोज शंकर कहता है मुरारी लाल से, स्त्री के लिए ज्ञान और विद्या का कोई मूल्य नहीं। प्लेटो के प्रजातंत्र में कवि को कोई स्थान नहीं दिया गया। स्त्री के प्रेम तंत्र में बुद्धि और ज्ञान को कोई स्थान नहीं दिया गया। मनोज शंकर कहता है मुरारी लाल से, अपने उद्धार के लिए किसी प्रकृत विधवा से पूछो जो अभी तक पुरुषों के विषैले वातावरण में ना आई हो। देखो उसकी दृष्टि पृथ्वी में गड़ जाती है या नहीं। मनोरमा मनोज शंकर से कहती है, प्रेम करना विशेषता स्त्री के लिए कभी बुराई नहीं। स्त्री जाति की स्तुति केवल इसलिए होती है कि वे प्रेम करती हैं, प्रेम के लिए ही उनका जन्म होता है। स्त्री चरित्र की सबसे बड़ी विभूति, उसका ब-, सबसे बड़ा तत्व प्रेम माना गया है और उस पर भी यह तो उसका पहला प्रेम है, उसमें बुराई कहाँ। प्रेम वकील से राय लेकर, जज अधिकार पत्र लेकर तो नहीं किया जाता। जो बात स्वतः स्वभाव है, प्रकृति है, वह तो चरित्र का गुण है, अवगुण नहीं। मनोज शंकर मुरारी लाल से। कवि और गाऊ, गायक भाव जीव होते हैं। आप सुई देना कैसे बर्दाश्त कर सकेंगे, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि उसकी चिंता मुझे आपसे कम नहीं। अंतर केवल इतना है कि आप उसके शरीर को कष्ट नहीं देंगे, चाहे वह मर जाए, लेकिन मैं जिलाना चाहूँगा उसके शरीर को कष्ट हो। डॉक्टर मनोज शंकर से, मनुष्य अपने आदिम अवस्था में आज से कहीं अधिक स्वस्थ था, इसलिए कि तब डॉक्टर न थे, मनुष्य था और शक्ति और जीवन केंद्र की प्रकृति थी। स्वास्थ्य के कृत्रिम संसाधनों और बोतल की दवाओं ने स्वास्थ्य की जड़ काट दी। स्वास्थ्य तो आप लोगों की अलमारियों में बंद है, लेकिन यह बहुत दिन नहीं चलेगा। प्रकृति अपना बदला लेगी। प्रकृति के रास्ते पर लौट आना, निरोग होना दोनों बराबर है। मनोज शंकर कहता है डॉक्टर से, विधवा विवाह हो रहा है, लेकिन वैधव्य कहाँ मिट रहा है। समाज इस आग को बुझा नहीं सकता, इसलिए उसे अपने छज्जे से उठाकर अपनी नींव में रखा है। तुम्हारे सुधारक, राजनीतिक, कवि, लेखक, उपन्यासकार, नाटक सभी विधवा के आंसुओं में बहते हुए दिख पड़े। मनोरमा मनोज शंकर से कहती है, मेरे आत्मज्ञान को तुम मोह कह रही हो। मैं जिसकी थी उसकी हो चुकी, और समझौता कैसा? आग और पानी का समझौता कैसा? मनोज सब तरह से योग्य है, लेकिन उसके भीतर एक प्रकार का संदेह, एक प्रकार का अंधकार है जो मैं नहीं समझ सकती। चंद्रकला कह रही है मनोरमा से, स्त्री का हृदय सर्वत्र एक है, क्या पूर्व क्या पश्चिम, क्या देश क्या विदेश। चंद्रकला मनोरमा से कह रही है, रोटी और कपड़े के प्रश्न को लेकर सतीत्व की मर्यादा बिगड़ रही है। हमारा स्त्रियों का निर्माण भी उन्हीं उपकरणों से हुआ है जिनसे पुरुषों का हुआ है, लेकिन तब भी पुरुषों की गुलामी में सदियों से चली आ रही हमारे भीतर कभी संदेह नहीं पैदा हुआ। ऐसा क्यों है? पुरुष की चार हाथ, पुरुष की चार हाथ की सेज में हमारा संसार सीमित है। पुरुष ने स्त्री की कमजोरी को उसका गुण बना दिया और वह उसी प्रशंसा में सदियों के लिए आत्मसमर्पण कर बैठी। दूसरों की रक्षा में हम अपनी रक्षा नहीं कर सके। चंद्रकला कह रही है मनोरमा से, मेरे भीतर आज चिरंतन नारित्व का उदय हुआ है। मेरी चेतना आज मेरे चारों ओर फैल रही है और तुम कहती हो मुझे उन्माद हो रहा है। मैं आज अपने पैरों पर खड़ी हो रही हूँ। चंद्रकला कहती है मनोरमा से, पुरुष बली है, सब तरह से बली रहेगा। मैं द्वंद्व में विश्वास नहीं करती। स्त्री ने स्वयं अपना नरक बनाया है, पुरुष उसके लिए दोषी नहीं। हमने कभी अपनी आत्मा की पुकार नहीं सुनी। तुम्हारा विधवापन तो रूढ़ियों का विधवापन है, वेद मंत्रों और ब्रह्म भोजों का। जिस पुरुष को तुमने देखा नहीं, जिसकी कोई धारणा तुमने नहीं, तुम्हें नहीं है, जिसकी कोई स्मृति तुम्हारी आत्मा को हिला नहीं सकी, चंद्रकला मनोरमा से कहती है, उसका वैधव्य कैसा? भावुकता और विक्षोभ के अवसर पर निकले हुए शब्द संस्कार की मर्यादा के इस तरह नहीं मिटा सकते, इसलिए आदर्श उनका आधार नहीं होता। परीक्षा की आँच में ठहर भी नहीं सकते। स्वतंत्र स्त्रीत्व आज के दिन नए विचार जो संसार को एकदम स्वर्ग बना देना चाहते हैं उनमें से एक है, लेकिन इस नए स्वर्ग की कल्पना के मूल में कोई आदर्श नहीं। हाँ, प्रवृत्तियों के घुड़दौड़ के लिए यह काफ़ी मैदान दे सकेगा। मनोरमा चंद्रकला से, हमारे यहाँ तो आत्मा अनादि और अनंत है। आजकल के जिन लोगों को अंग्रेजी की ऊंची शिक्षा मिल गई है, हमारे यहाँ वे भी आत्मा को खिलौना बना रहे हैं। वे भी कहने लगे हैं अपनी पुरानी आत्मा को मार डालो, बदल डालो, नहीं तो कल्याण नहीं होगा। ये कह, इस ये कथन है मनोरमा चंद्रकला से कहती है। तो आज के लिए बस इतना ही। हम मिलते हैं अपने आ, हम मिलते हैं आपसे अपने अगले नाटक के साथ और नाटक की जो कथा वस्तु है और नाटक के प्रमुख कथन है उनके साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए। धन्यवाद।